हाँ।
उन्होंने कहा कि भाई मैं जब कहीं जाता हूँ तो मुझसे पूछते हैं आप तो कवि हैं तो कमाने के लिए काम क्या करते हैं?
हाँ। हाँ। शब्द रूप है काव्य, मानव होना भाग्य है और कवि होना सौभाग्य।
क्या <laughs> तो आपने राष्ट्रीय परिवार मैत्री संघ ना बनाकर भिवानी मैत्री परिवार संघ क्यों बनाया?
हम्म हाँ रामायण में भगवान राम ने कहा है, वाल्मीकि रामायण, अपि स्वर्णमयी लंका लक्ष्मण नय में रोचते, जननी जन्म भूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी।
जी।
मैं ये कहना चाहता हूँ कि इस podcast के माध्यम से कि आप कहीं पहुँच जाओ दुनिया में, लेकिन अपनी धरती को, अपनी जन्मभूमि को, अपने पुरखों की भूमि को, अपने पिताजी की भूमि को कभी नहीं भूल सकते। आपकी रूट्स वहीं रहेगी।
ग्रेट।
ये बड़ी बात, ये sanatan की जीत है।
जी।
आप देखेंगे ब्रिटेन के अंदर चर्च में कोई जाना नहीं चाहता तो चर्च को बेच देते हैं वे लोग और अब खरीद लेता है, मंदिर डेवलप कर लेता है।
जी। और sanatan dharma उनको खरीद लेता है और फिर मंदिर डेवलप करते हैं वो। ये टाइम मैनेजमेंट की जो स्किल है वो युवा जानना चाहता है। हमारे युवा ये कहते हैं कि जी आठ घंटे काम करने के बाद थक जाते हैं। आपका सोर्स ऑफ एनर्जी और उस सोर्स ऑफ एनर्जी के साथ टाइम मैनेजमेंट कैसे करते हैं, ये सूत्र अगर हमारे युवाओं को मिल जाए तो जो हम लोगों ने 10 साल, 20 साल, 50 साल में अचीव किया है वो 2, 3, 4 साल, 5 साल में अचीव कर सकते हैं। दोस्तों नमस्कार, legends of nation के इस कार्यक्रम में मैं डॉक्टर amit maheshwari आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और हर बार आप इस प्रोग्राम में मिलते हैं एक ऐसे सेलिब्रिटी से जो अपनी लाइफ का एक्सपीरियंस जब आपके साथ शेयर करते हैं तो आप अपनी लाइफ को ट्रांसफॉर्म करते हैं, न केवल ट्रांसफॉर्म करते हैं बल्कि नेक्स्ट लेवल लेकर भी जाते हैं। लेकिन आज के जो हमारे स्पेशल गेस्ट है ना, उनसे बात करके आपको डिफरेंट मज़ा भी आने वाला है, क्योंकि जाने माने विश्वविख्यात Kavi Rajesh Chetan जी हमारे साथ में हैं। सर सबसे पहले तो चेतन साहब आपका बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद। और आपके जो व्यूअर्स हैं, आपके जो दर्शक हैं, उनको नमस्कार।
तो चेतन साहब, सवालों की वर्षा करने से पहले, क्योंकि आज कवि से मैं बात कर रहा हूं तो बड़ा सोच समझ के प्रोफेशनलिज्म को अलग हटाते हुए मैं भी उस माहौल में आना चाहता हूं।
जी। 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 जी।
जब कवि से बात करते हैं ना, बड़े फेमस कवि हैं संपत सरल जी, जो गद्य बोलते हैं आपकी
हाँ। जी बिल्कुल। मेरे मित्र हैं, व्यंग्यकार हैं वो, जय जयपुर के हैं।
व्यंग करते हैं। <laughs> तो उनसे उन्होंने बड़ा एक अच्छा बड़ा प्यारा सा स्टेटमेंट दिया था।
हम्म। हाँ हाँ।
उन्होंने कहा कि भाई मैं जब कहीं जाता हूँ तो मुझसे पूछते हैं आप तो कवि हैं, तो कमाने के लिए काम क्या करते हैं?
हाँ। हाँ। <laughs>
कह रहे मैं कवि हूँ और कविता से ही कमाता हूँ।
हाँ।
तो ये बड़ा प्रश्न हो जाता है। तो चेतन साहब, मैं ये जानना चाहता हूँ और हमारे व्यूअर से जानना चाहते हैं कि एक कवि की लाइफ में किस किस तरह के संघर्ष होते हैं और क्या सभी कवि केवल कविताएं ही करते हैं या उस प्रोफेशन के अलावा भी कुछ करते हैं?
जी। हाँ। हम्म। बहुत अच्छा सवाल किया अमित जी आपने। अमित जी, 140 करोड़ की आबादी में भारत में कविता लिखने वाले और कविता से जुड़े हुए तो लाखों लोग हैं।
जी।
और गोपाल दास नीरज जी का एक दोहा मैं आपको बताता हूँ। उन्होंने लिखा, नीरज जी बड़े कवि थे, पद्म भूषण थे, बहुत फिल्मों में उन्होंने गीत लिखे। उन्होंने एक दोहा लिखा कि आत्मा के सौंदर्य का शब्द रूप है काव्य, मानव होना भाग्य है और कवि होना सौभाग्य।
क्या <laughs> तो ये मेरा भी सौभाग्य है कि आज राष्ट्र कवि मेरे साथ में है।
<laughs> तो अब इस जो लाखों कवि कविता लिखते हैं, इसमें मंच पर प्रस्तुत करने के लिए जो जाते हैं वो चौदह सौ पंद्रह सौ से ज़्यादा कवि नहीं हैं।
जी।
और उनमें से भी जो इंटरनेशनल ट्रैवल करते हैं, ऐसे भारत के 140 करोड़ की आबादी में 140 कवि भी नहीं हैं।
जी। ग्रेट।
हाँ हाँ।
ओके।
तो ये रोजगार की जहाँ तक बात आपने कहा, रोजगार की बात, तो बहुत इसमें अवसर नहीं है। ये कि कैरियर कविता नहीं हो सकती कभी भी। बहुत थोड़े से लोग हैं, एक नाम आप कुमार विश्वास का ले सकते हैं, एक नाम आप शैलेश लोढ़ा का ले सकते हैं, एक नाम आप सुरेंद्र शर्मा जी का ले सकते हैं, एक अशोक चक्रधर जी का नाम ले सकते हैं। इससे ज़्यादा नाम आपके पास मिलेंगे नहीं। तो कवि की ज़िंदगी संघर्ष की ज़िंदगी है निश्चित रूप से, लेकिन उस हाइट पर बहुत कम लोग पहुंच पाते हैं। और वहाँ पहुंचने के बाद भी आप आर्थिक रूप से कविता के ऊपर निर्भर रहें, ये मुझे लगता है कि शायद कठिन होगा।
जी।
हाँ, तो कुछ ना कुछ आपको कविता को एक शौक बना के रखिएगा और कुछ दूसरा कुछ और कीजिएगा तो अच्छा होगा।
ग्रेट।
जी
तो चेतन साहब, आपके बारे में जो मैं जानता हूँ, आपको ना मैन ऑन मिशन कहा जाता है।
जी। हम्म हम्म।
बहुत लोग कहते हैं जिससे बात, अच्छा वो मैन ऑन मिशन। तो मैन ऑफ मिशन के पीछे की स्टोरी जो मैं समझ पाता हूँ वो ये है कि आप सामाजिक संस्था चलाते हैं, आप व्यापारिक संस्था चलाते हैं, आप आध्यात्मिक संस्था चलाते हैं, और आप हजारों नहीं लाखों लोगों को एक माला में पिरोकर हमेशा बांध के रखते हैं।
हाँ। जी।
तो प्रश्न मेरा यह है कि हमारी क्या-क्या संस्थाएं हैं, क्या-क्या व्यापार हैं, और आध्यात्मिक संस्था के साथ मिलकर हम क्या-क्या करते हैं, ताकि हमारे व्यूअर जान सकें कि वन मैन शो भी मल्टीटास्किंग हो सकता है।
हम्म हम्म हम्म। देखिए, इस आपके सवाल में कई सवाल आपने एक साथ जोड़ दिए।
जी।
<laughs> तो इसमें पहले तो मैं बिजनेस की बात कर लेता हूँ।
<laughs> जी।
देखिए, व्यापार जो मैंने सीखा, मैंने शुरुआत तो चावड़ी बाज़ार में की थी, इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स का काम शुरू किया था, स्टोर्स, इंडस्ट्रियल स्टोर्स का काम शुरू किया था। 1986 से 2000 तक वो काम मैं करता रहा, पर मेरा मन उसमें कम लगा।
ग्रेट।
मैंने 2000 में उस काम से वहाँ से निकल आया मैं, और मैंने इंश्योरेंस सेक्टर में काम शुरू किया।
जी।
2000 से लेके मैं आज तक इंश्योरेंस सेक्टर में हूँ और मैंने इंश्योरेंस में एक हमारे यहाँ एक मिलियन डॉलर राउंड टेबल होता है, सारे वर्ल्ड के इंश्योरेंस प्रोफेशनल्स की एक संस्था है एमडीआरटी, जिसका
जी। एमडी एमडीआरटी? हाँ, क्योंकि बड़े मैं ये भी देखता हूँ जो इंश्योरेंस एडवाइजर्स हैं या प्रोफेशनल्स हैं, बड़ा स्टैंडर्ड तरीके से डिफाइन करते हैं, I am MDRT.
हाँ हाँ एमडीआरटी
तो मुझे लगा भाई भाई एमडीआरटी भी तो कोई एक वैल्यूएबल चीज़ है और आप आज आप बता रहे हैं इसके बारे में।
जी हाँ। तो जैसे भारत में चौदह पंद्रह लाख एजेंट हैं, उनमें से एमडीआरटी तक पहुंचने वाले चार पाँच हज़ार भी नहीं है।
जी। अच्छा, चौदह पंद्रह लाख लोगों में से चार पाँच हजार।
जी हाँ हाँ। तो ये एक स्टैंडर्ड माना जाता है कि एमडीआरटी, और एमडीआरटी का टारगेट हर साल अचीव करना होता है।
ओके,
तो फिर आपको यूएस जाना होता है, वहाँ कॉन्फ्रेंस होती है एमडीआरटी की, मिलियन डॉलर राउंड टेबल की, लगभग अस्सी नब्बे कंट्री के एजेंट्स इसके साथ जुड़े हुए हैं। तो मैं लास्ट ट्वेंटी ईयर से एमडीआरटी का मेंबर हूँ।
ग्रेट।
हम्म। तो मैंने इंश्योरेंस का काम जब किया तो अक्सर जो है ये देखा गया अमित जी कि हम अपने बच्चों को अपने प्रोफेशन में नहीं ला पाते हैं।
जी।
पर यहाँ मैं आपके सामने एक उदाहरण हूँ। मैं अपने दोनों बेटों को, राघव और केशव को, मैंने इसी काम में उनको जोड़ा अपने साथ में।
जी।
उन्होंने पढ़ाई भी यहीं की।
हम्म,
राघव और केशव ने इंडिया का बेस्ट इंस्टीट्यूट जो इंश्योरेंस पढ़ाते हैं, Birla institute of management, BIMTech बोलते हैं, ग्रेटर नोएडा में, वहाँ से पढ़ाई की दोनों ने, और दोनों गोल्ड मेडलिस्ट हैं मेरे दोनों बेटे।
जी।
और उन्होंने इंश्योरेंस में जॉब किया, एक ने स्टेट बैंक जनरल इंश्योरेंस में काम किया, एक ने रिलायंस जनरल इंश्योरेंस में काम किया।
ग्रेट।
पर एक संकट आया, हम अग्रवाल परिवार में पैदा हुए हैं। अग्रवालों का काम नौकरी करना नहीं है अमित जी, आप, आप भी उसी परंपरा में पैदा हुए हैं, वैसे समाज में पैदा हुए हैं, यही है।
वैश्य समाज में लगभग यही माना जाता है।
हमारा जन्म हुआ है लोगों को रोजगार देने के लिए, नौकरियां देने के लिए, नौकरी करने के लिए नहीं।
जी।
तो मैंने उनको समझाया तो बहुत जल्दी तो समझ में आता नहीं, क्योंकि नौकरी भूखा मरने देती नहीं, आगे बढ़ने देती नहीं आदमी को। ये तो नौकरी का है।
<laughs> भाई बीच में एक बात मैं अपने व्यूअर्स को कहना चाहता हूँ कि किस बात को किस तरह से रिप्रेजेंट करना है।
हाँ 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 हाँ
एक वेल स्पीकर अगर बनना है ना तो एक कवि को फॉलो करना शुरू करें, क्योंकि एक बात को मीठे सुर में कैसे बोलना है, टोन, टेम्पो, वॉइस मॉड्यूलेशन, सब कुछ आपको कवि के पास मिलेगा।
हाँ। <laughs> तो बच्चों ने अ, जो है बहुत मुश्किल से जॉब्स को क्विट किया, दोनों नौकरी छोड़ के आए। फिर उन्होंने एक Rajesh Chetan insurance brokers private limited करके एक कंपनी बनाई, insurance broking company.
Okay,
Agent तो हमारे देश में लाखों हैं, चौदह पंद्रह लाख एजेंट है, पर इंश्योरेंस ब्रोकर तीन सौ, साढ़े तीन सौ, चार सौ इंश्योरेंस ब्रोकर्स हैं।
ओके,
आज हम उसमें आ गए हैं। आज पाँच छः लोगों की टीम थी, आज छब्बीस लोगों की टीम है।
ग्रेट,
लास्ट ईयर हमने तीस चालीस करोड़ रुपए का प्रीमियम किया है बिजनेस में, और हमारा टारगेट ये है कि अगले चार पाँच साल में हम सौ करोड़ रुपए के प्रीमियम तक जाना चाहते हैं।
ग्रेट.
तो ये एक बिजनेस का है, लेकिन बच्चों ने एक अच्छा काम ये किया है कि मेरे को उन्होंने एक विजिटिंग प्रोफेसर बना दिया है बिजनेस में। आपकी इच्छा हो तो आ जाओ, नहीं इच्छा हो तो मत आइए।
जी।
पर मेरा जो मेन काम है, जो मैं करता हूँ, उनको नए नए घराने खोजना, नए नए परिवार खोजना, नए नए बिजनेस हाउसेज खोजना, जहाँ मेरा संपर्क है।
हम्म जी।
मेरे मोबाइल में तो सत्रह अठारह हज़ार कॉन्टैक्ट सेव हैं, तो मैं उनमें से सर्चिंग करता रहता हूँ।
हम्म
मुझे कहीं लगता है कि यहाँ पर इन बच्चों को मिलवाया जा सकता है, बात करवाई जा सकती है, तो मैं उनको वहाँ इंट्रोड्यूस कर देता हूँ।
जी। That is called social networking और प्रोफेशनल नेटवर्किंग या professional networking through social networking.
सोशल नेटवर्क, सोशल नेटवर्क नहीं, देखिए फर्स्ट टारगेट है सोशल नेटवर्किंग।
Great
ये एक ऐसा सूत्र है, एक ऐसा, इसमें आपकी बिजनेस नेटवर्किंग ऑटोमेटिक हो जाती है।
जी।
देखिए मैं आरएसएस में बहुत एक्टिव रहा और जहाँ से देश को प्रधानमंत्री मिला, इस देश को इतने सारे मुख्यमंत्री मिले, इतने सारी सरकारें मिली, उसी संघ की शाखा पर मेरी ट्रेनिंग हुई है।
ग्रेट।
और मैंने वो सीखा वहाँ पर संघ की शाखा में जाके सोशल नेटवर्किंग, sanatan के लिए काम करना, hindutva के लिए काम करना। तो वहाँ की जो ट्रेनिंग है, मैं ये मानता हूँ कि आरएसएस की ट्रेनिंग आईआईटी आईआईएम से बेटर ट्रेनिंग है, ये मेरा मान, मेरा मानना है। तो वहाँ हमको ये सिखाया गया कि लोक संग्रह है, मैं एक सूत्र देता हूँ, लोक संग्रह, और उसमें से लोक चयन,
जी। जी।
लोगों को इकट्ठा करें। आरएसएस क्या था, पार्क में झंडा लगा के लोगों को इकट्ठा करते थे, उसमें से अच्छे गुणी लोगों को समाज के काम में लगा लेते थे।
जी।
उसी में से ये सब संगठन, भाजपा और आज इतने सारे ऑर्गेनाइजेशन खड़े हुए। तो मेरी ट्रेनिंग वहाँ हुई अमित भाई, और वो ट्रेनिंग से मैंने ये सीखा कि गुणी लोगों को इकट्ठा करो।
जी।
तो मैंने अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन बनाए, भिवानी परिवार मैत्री संघ बनाया, पंद्रह सौ परिवारों का एक ऑर्गेनाइजेशन है। दिल्ली में बहुत चर्चा होती है, बड़ा सेवा के कामों में अग्रणी संगठन है, भिवानी के लोगों का संगठन है। ऐसे मैंने इंश्योरेंस प्रोफेशनल्स के लिए, हाँ जी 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 जरूर कीजिए।
यहाँ मेरा एक प्रश्न है और बहुत बहुमूल्य प्रश्न है, क्योंकि आप एक अंतर्राष्ट्रीय कवि हैं, आप केवल किसी एक जिले, कस्बे या तालुका से संबंधित नहीं है, तो आपने राष्ट्रीय परिवार मैत्री संघ ना बनाकर भिवानी मैत्री परिवार संघ क्यों बनाया?
जी। हम्म। हम्म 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 हाँ, बहुत अच्छा सवाल।
<laughs>
मैं इसका, मैं, मुझे लगा अच्छा, आपने बहुत अच्छा सवाल किया।
मैं पता है क्यों किया?
हाँ हाँ हाँ
एक व्यक्ति जो अंतर्राष्ट्रीय है,
हाँ बिल्कुल, बहुत अच्छा सवाल किया।
तो ये प्रश्न मन में बनता है।
देखिए एक बात बता दूं मैं आपको, रामायण में भगवान राम ने कहा है, वाल्मीकि रामायण, अपि स्वर्णमयी लंका लक्ष्मण नय में रोचते, जननी जन्म भूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी।
जी।
जननी जन्मभूमि, जो जन्मभूमि आपकी होती है वो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होती है। भगवान राम ने लंका को जीत लिया और एक दिन के लिए भी लंका में स्टे नहीं किया, लंका को छोड़ के अयोध्या में आ गए, विभीषण को लंका सौंप दी।
जी।
तो हम लोग जो है अपनी जन्मभूमि से रोजगार के लिए, बिजनेस के लिए छोड़कर आए।
यहाँ पर सवाल ये होता है अमित जी, हम लोग बोलते हैं भारत माता की जय, और भारत तो इतना बड़ा है, वहाँ आप कहाँ काम करोगे?
जी।
कोई तो एक आपको कर्म क्षेत्र बनाना पड़ेगा ना।
जी।
तो मेरे दिमाग में ये विचार आया कि अगर हम सब लोग अपने अपने जिले को सशक्त बना दें, सबल बना दें, तो हमारा काम हो गया जहाँ हम पैदा हुए।
जी।
तो हमने सोचा हमारा जिला तो भिवानी सौ किलोमीटर दूर है, क्या करें? तो हमने देखा कि लोगों के दिल में अपनी जन्मभूमि के प्रति प्रेम होता है निश्चित रूप से। जब आप शादी ब्याह करते तो पहले पूछते कहाँ के रहने वाले हो, आपके रूट्स क्या हैं? तो हमने उसी को समझा, और जब ये समझा तो ध्यान में आया कि लोगों ने बहुत पैसा कमाया है और वो अपने गांव के लिए कुछ करना चाहते हैं। मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ, भिवानी जिले में एक गांव है सुई, जहाँ राष्ट्रपति महोदय गए। एक ही परिवार ने अपने गांव को आदर्श गांव बनाया और 25 करोड़ रुपए अपने गांव पे खर्च किए।
अच्छा।
मैं एक उदाहरण देके बताता हूँ।
हम्म। जी।
तो ये सोचकर भिवानी परिवार मैत्री संघ बनाया और आज इस वर्तमान संसद में भिवानी के छह मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे, एक एक जिले से।
ग्रेट। जी।
तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि इस podcast के माध्यम से कि आप कहीं पहुँच जाओ दुनिया में, लेकिन अपनी धरती को, अपनी जन्मभूमि को, अपने पुरखों की भूमि को, अपने पिताजी की भूमि को कभी नहीं भूल सकते। आपकी रूट्स वहीं रहेगी।
ग्रेट।
और हमने दिल्ली में जो भिवानी छोड़कर आगे थे उन सबको इस संगठन के माध्यम से जोड़ लिया और भिवानी के साथ वो कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ सामाजिक काम भिवानी के लिए सोचते रहते हैं, करते रहते हैं। ये बड़ा एक महत्वपूर्ण काम भिवानी परिवार के माध्यम से किया हम लोगों ने।
आप सर विश्वविख्यात कवि हैं।
जी।
जैसे किसी भी नाम के सामने जब कोई विश्वविख्यात लिखता है तो लोगों के मन में प्रश्न आता है, यार एक व्यक्ति भिवानी से चला, दिल्ली शहर में आया, व्यापार खड़ा किया, समाज का समुदाय का एक ग्रुप खड़ा किया, सोशल नेटवर्किंग की, तो विश्वविख्यात में कहाँ कहाँ जाने का मौका मिला और कहीं का एक ऐसा इंसिडेंट जिसमें आपको लगता हो कि ये बात तो ऐसी है जो फन से भरपूर है।
हाँ, मैं बताता हूँ आपको। मैं जो शुरुआत मेरी ब्रिटेन से हुई, मैं ब्रिटेन में गया, ब्रिटेन में दो बार जा चुका हूँ। और देखिए, ऋषि सुनक एक sanatan dharma का व्यक्ति आज ब्रिटेन का प्रधानमंत्री हो गया।
जी।
तो भारतवंशी जो एनआरआई है उनका एक बड़ा स्थान है ब्रिटेन में। और मुझे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भेजा, वाइट पासपोर्ट पर गया मैं, दो बार गया। और मेरे साथ जो बंगाल के गवर्नर थे केसरीनाथ त्रिपाठी, वो बड़े कवि थे।
जी।
अभी वो देवलोक हो गया, उनका शरीर शांत हो गया, वो हमारे साथ थे। जो बात मैं बताना चाहता हूँ आपको मेरी ब्रिटेन यात्रा की, वहाँ पर हम लोग रात को कविता सुनाया करते थे और दिन में हम वहाँ घूमने का रहता था कहीं ना कहीं, और उसमें म्यूजियम हमको वो जरूर दिखाया करते थे।
दो बातें कहना चाहता हूँ। एक तो वहाँ चर्चिज बिक रहे हैं, अधिकांश sanatan dharma के मंदिर चर्च को खरीद कर बनाए गए हैं।
अच्छा।
जी, ये बड़ी बात, ये sanatan की जीत है।
जी।
आप देखेंगे ब्रिटेन के अंदर चर्च में कोई जाना नहीं चाहता, तो चर्च को बेच देते हैं वे लोग और अब खरीद लेता है, मंदिर डेवलप कर लेता है।
जी, और sanatan dharma उनको खरीद लेता है और फिर मंदिर डेवलप करते हैं वो।
वो कभी चर्च था, आज मंदिर है। तो मैं शाम को देखता कि यार ये तो चर्च है, इसमें हम कविता पढ़ेंगे, क्योंकि जो इंडियन डायस्पोरा है ब्रिटेन में, जो भारत के वहाँ पर एम्बेसडर्स हैं, उस इंडियन डायस्पोरा के साथ मिलके ही कवि सम्मेलन करते हैं।
हम्म।
तो लगभग शाम को किसी मंदिर में कवि सम्मेलन होता है और वो अधिकांश मंदिर सब चर्चेज को खरीद कर बनाए गए। एक बात तो ये मैं कहना चाहता हूँ, ये sanatan की ब्रिटेन में मुझे बड़ी जीत दिखाई पड़ी। दूसरा जो मैंने देखा, वहाँ के म्यूजियम में मैं जाके रोया करता था, जब वहाँ गाइड बताता था कि ये भारत से ये आइटम लाए, ये हम यहाँ से गोल्ड लाए, ये फलानी चीज़ भारत से, ये तलवार इंडिया से लाए, ये मूर्ति भगवान शंकर की है, हाँ लूट के ले गए शंकर की, भगवान शंकर की।
मतलब जो यहाँ से लूट के ले गए उसको गर्व से बता रहे हैं।
मैं तो फिर उनको पूछता कि ये ब्रिटेन का म्यूजियम है कि भारत का म्यूजियम है, ये तो मुझे बताओ, ये सारा माल तो हमारा है, आ, इसमें लूट के ले गए, इसमें आपका क्या है?
<laughs> हम्म, और वो भी लूट के ले गए, हमने गिफ्ट नहीं किया। <laughs> जी।
तो ये आज मैं देख के आश्चर्य करता था। तो सच में बड़े इस यात्रा के अनुभव है। यूएस गया मैं, ओमान गया और अभी अजरबैजान में जाके आया हूँ मैं।
जी।
तो ये एक विदेश यात्रा। एक बात बस मैं इस podcast में ज़रूर कहना चाहूँगा कि भारतवंशी सारी दुनिया में है और मोदी जी के आने से एक लाभ ये हुआ है कि इंडियन डायस्पोरा जो बड़ा दबा कुचला रहता था, मोदी जी ने आके आके उसको सबल बनाया है, वो उसकी आवाज़ बुलंद की है, वो आजकल बोल रहा है।
जी।
इसका प्रमाण यह है कि अभी दुबई में गया था, दुबई में तो वो एक तरह से मिनी भारत है दुबई, लेकिन दुबई में कोई इतने बड़े मंदिर के बारे में सोच सकता था क्या?
जी। हम्म।
कहते हैं कि मुस्लिम देश है, भारत में ram mandir के लिए संघर्ष करना पड़ा 500 साल का, और दुबई के लोगों ने, सरकार ने जमीन दी कि मंदिर बनाई है।
वो भी 500 वर्षों का।
तो ये एक बड़ा मतलब मेरे sanatan की जीत है।
ये sanatan की जीत है।
और मेरे, मेरा अनुभव ये रहा है कि अब दुनिया के लोग sanatan को पसंद कर रहे हैं। दुनिया में भारत को लेकर कोई संघर्ष नहीं है, भारतवंशियों को लोग लाइक कर रहे हैं। ये आप ये देखिए कि ब्रिटेन का प्रधानमंत्री sanatan dharma का एक हमारा भाई, और यूएस के अंदर भी वाइस प्रेसिडेंट कमला हैरिस, वो भी भारत की बेटी है।
जी।
तो धीरे आज 12 देशों में भारतवंशी प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति, वो छोटी बात नहीं अमित जी।
जी। ग्रेट, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस आपने शेयर किया।
जी।
अब यहाँ प्रश्न है इन सारी बातों को मिला के, अब सारी बात ये, एक व्यक्ति राष्ट्रीय कवि, अंतर्राष्ट्रीय कवि, पूरे विश्व में भ्रमण कर रहे हैं, और एक व्यक्ति सामाजिक व्यक्ति जो पूरे समुदाय के लोगों को जोड़ रहा है, एक व्यक्ति व्यापारिक व्यक्ति जो एक कम्युनिटी में बिजनेस के साथ साथ नेटवर्किंग भी कर रहा है, अब एक व्यक्ति जिसका परिवार भी है।
जी,
तो इन सभी चीज़ों को देखते हुए कहते हैं ना कि लोग कहते हैं अरे भाई साहब इतना काम था कि रोटी खाने का फुर्सत नहीं मिला, इतना काम था कि रात को लेट सोया। तो ये टाइम मैनेजमेंट की जो स्किल है वो युवा जानना चाहता है। हमारे युवा ये कहते हैं कि जी आठ घंटे काम करने के बाद थक जाते हैं। आपका सोर्स ऑफ एनर्जी और उस सोर्स ऑफ एनर्जी के साथ टाइम मैनेजमेंट कैसे करते हैं, ये सूत्र अगर हमारे युवाओं को मिल जाए तो जो हम लोगों ने दस साल, बीस साल, पचास साल में अचीव किया है वो दो तीन चार साल पाँच साल में अचीव कर सकते हैं।
बहुत अच्छा, अच्छा सवाल किया। मैं जैसे मैंने बताया कि मेरी ट्रेनिंग आरएसएस में हुई, संघ से मैंने टाइम मैनेजमेंट सीखा।
जी।
वहाँ कोई भी सम, काम समय पे शुरू होता है। ऐसा भी हुआ कई बार कि एक ही आदमी है, कोई आया ही नहीं, तो उसने कार्यक्रम शुरू कर दिया, इंतजार नहीं किया कभी भी।
<laughs> ओके, ओके,
तो ये जीवन में मेरे रहा कि समय मैंने वहाँ प्रबंधन सीखा। फिर मैं जब इंश्योरेंस सेक्टर में काम करने के लिए आया तो कुछ बहुत अच्छे ट्रेनर्स के साथ में रहा मैं, जहाँ मैंने ये समय का सूत्र सीखा।
जी,
और उसका एक ही सूत्र है समय का कि आप अपने जीवन में दिन 24 घंटे के बदले साढ़े तेईस घंटे का मान लीजिए।
जी, जी,
उदाहरण के लिए आज मुझे आपके पास एक बजे आना था, मैं साढ़े बारह बजे यहाँ पर था, नीचे मैं सिंगला साहब की दुकान पे आके बैठा था।
हम्म, जी। <laughs> अरे ये तो बड़ी पावरफुल टूल चीज़ आपने बता दी।
हाँ।
क्या होता है कि लोग हमेशा पता क्या कहते हैं, सर एक बजे का टाइम था, मैं आने में पंद्रह मिनट लेट हो गया, बस पहुंच रहा हूँ।
हाँ। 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 तो मैंने एक बात सीखी। अब ट्रैफिक, अब एक घटना मैं आपको लोगों को सुनाता हूँ। मेरे एक मित्र हैं, उनकी राजेश, उनका नाम है राजेश बंसल।
जी।
अब ये टाइम मैनेजमेंट को सुनना पड़ेगा आपको, बहुत मतलब ऐसी दर्दनाक घटना है कि अब ये सीओटी का एग्ज़ाम जो चल रहे हैं, तो उनकी बेटी सीओटी का एग्ज़ाम दे रही थी।
हम्म, हम्म,
ये सेंटर रोज़ बदल जाते हैं सरकार, पता होगा आपको, अब बच्चा आपका बेटा एग्ज़ाम दे रहा है।
हम्म, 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 जी।
तो वो बेटी यूएस पढ़कर स्कूलिंग करके अब वो उनका ट्रांसफ़र हो गया उनके पिताजी का, तो वो यहाँ इंडिया आ गई। ठीक है, तो अवनी नाम है उस बच्चे का, नाम भी बताता हूँ मैं आप लोगों को। घटना है एक हफ्ता पुरानी सिर्फ। तो ये सुल्तानपुरी में ये अपने घर से समय से निकले होंगे और ट्रैफिक जाम हो गया सुल्तानपुरी में, और बेटी को एक किलोमीटर पहले राजेश बंसल जी ने कहा कि बेटा वॉक करके चले जाओ सेंटर पे। पता नहीं एंजाइटी हुई कि हार्ट अटैक आया, उसको घबराहट हुई, क्या हुआ, ये बेटी कोलैप्स कर गई, ऑन द स्पॉट ख़त्म हो गई।
अच्छा।
कई बार मैं सोचता हूँ कि हम लोग अपने जीवन में से अगर टाइम मैनेजमेंट सीखना है तो एक ही सूत्र है, आधा घंटा कम कर दो हर चीज़ से।
जी। मतलब अब ये मान लें कि जो दिनचर्या है वो साढ़े तेईस घंटे की है।
साढ़े तेईस घंटे की बनाइए आप, आप कहीं लेट नहीं होंगे। आपको फ्लाइट पकड़नी है, आधा घंटा पहले निकलो, एग्जाम देने जाना आधा घंटा पहले निकलो।
जी।
मैं मीटिंग करने जा रहा हूँ podcast के लिए amit maheshwari जी के पास, डॉक्टर साहब के पास मुझे आधा घंटा पहले पहुंचना चाहिए। मैंने एक नहीं साढ़े बारह समझ लिया, नीचे आके गप्पे मार रहा हूँ कि मैं टाइम पे हूँ। अभी मधुबन चौक का ट्रैफिक जाम तो होना ही है और रुकनी थोड़ा। तो आप ये अगर आपने किया, मेरे बारे में कहा कहते हैं लोग राजेश चेतन का मतलब एक ही है कि जो टाइम दे दिया उस पर राजेश चेतन हाजिर होंगे या सूचना आएगी राजेश चेतन नहीं रहे।
क्या
सो सिंपल। तो इतना आप अगर रहेंगे तो लोग आप पे भरोसा करते हैं।
ग्रेट, बहुत अच्छा आपने पॉइंट को एक्सप्लेन भी किया, क्योंकि युवा साथी ना हमेशा ही रोना रोते रहते हैं।
जी।
मैं बहुत सारे लोगों से पूछता हूँ ना, कहते हैं यार ये इतना पेट निकला हुआ है या इतना फिट नहीं है, इतना अनफिट है, बहुत मोटा हो गया है, कुछ करता क्यों नहीं?
हाँ।
कहता टाइम ही नहीं है।
टाइम ही नहीं।
मैंने कहा मुझे बता कि सुबह पाँच बजे से लेकर सात बजे तक कौन कौन सी मीटिंग, कौन कौन सी अपॉइंटमेंट, कौन कौन सी पेमेंट कलेक्शन, कहाँ आना और कहाँ जाना है।
हम्म।
करे उस टाइम तो सो रहे होते हैं। मैंने कहा बस वही टाइम है सब कुछ ठीक करने के लिए।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
जी, तो टाइम मैनेजमेंट के बारे में आपने बताया।
जी।
अभी एक प्रश्न युवाओं के सामने और आता है कि चलो टाइम मैनेजमेंट तो मैं प्रैक्टिस करके कर भी लूंगा, पर जो सोशल नेटवर्किंग है, लोगों के समुदाय को जोड़ना, इस जोड़ने के पीछे सीक्रेट क्या है?
जी। हम्म।
क्योंकि धीरूभाई अंबानी ने एक बात कही थी कि दुनिया के सफल लोग नेटवर्क बनाते हैं और बाकी सभी लोग काम की तलाश में भटकते हैं। और यदि लोग नेटवर्क बनाने की कला सीख जाएं तो वो वो हासिल कर सकते हैं जो वो हासिल करना चाहते हैं। और जैसा कि अनेकों वर्षों से मैं अगर बात करूं तो सन 2012 से लगभग हम लोग अच्छे संपर्क में हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
12 वर्षों में मैंने जो देखा वो ये देखा कि राजेश चेतन जी मतलब कि एक powerful tool who can make a good social network.
हम्म।
इसकी कुछ ऐसी टिप्स हमारे युवा साथियों को बताएं कि वो अडेप्ट करें और आगे बढ़ जाएं।
राधेश्याम प्रगल्भ जी की दो लाइनें सुनाता हूँ।
क्या बात,
रात के अंधेरे में ना करो कोई काम ऐसा, मुंह जो छुपाना पड़े दिन के उजेरे में, और दिन के उजेरे में ना करो कोई काम ऐसा, नींद नहीं आए जो रात के अंधेरे में।
<laughs> ग्रेट, क्या बात जी।
दो लाइन की गीता है ये। पहले तो आपको ये इस रास्ते पर चलना पड़ेगा नेटवर्किंग के लिए। दूसरा क्या है, नेटवर्किंग तब बनती है हम लोगों की अपेक्षा लोगों से ज़्यादा होती है।
हम्म,
कोई अपेक्षा मत कीजिए। आप ये देखिए इसके लिए मैं क्या काम कर सकता हूँ। तो मैं जिस परिवार में मुझे दिखता है कि ये बेटा या बेटी विवाह के योग्य है, तो मैं उसकी शादी की बात शुरू करता हूँ।
जी। ग्रेट।
उसको लगता है कि ये मेरे काम का आदमी है। उनको लगता है बिजनेस में कोई प्रॉब्लम है, ऑर्डर नहीं मिल रहा है, और ये चार ऐसी कंपनियां हैं जहां इनको मैं कनेक्ट कर सकता हूं, तो मैं कनेक्ट कर देता हूं उनको दो मिनट के अंदर।
जी। ग्रेट।
परिवार में कोई हेल्थ का इशू चल रहा है, उसको ठीक करने की कोशिश करता हूं। तो मैं उस परिवार का, जैसे हनुमान जी ने निष्काम भक्ति की राम की, मैं उस तरह से उस परिवार का हनुमान बन जाता हूं।
जी। क्या बात।
बस मेरा एक ही मंत्र है।
मेरे साथियों, इस बात को गांठ बांध लो कि जब हनुमान की तरह राम भक्ति करेंगे ना, तो आपका नेटवर्क स्ट्रांग बनेगा।
हम्म, हाँ, हाँ,
तो सर, टीम बिल्डिंग के लिए, सोशल नेटवर्किंग के लिए पांच टिप्स पॉइंट वाइज आप जरूर बताएं युवा साथियों को।
हम्म, हम्म। सोशल नेटवर्किंग के लिए सबसे ज़रूरी क्या है कि हम लोग अपना समय कहाँ हम लगा रहे हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण है।
ओके।
आपको सोशल नेटवर्किंग में टाइम मैनेजमेंट पहले आना चाहिए, कहाँ बैठना है और कहाँ नहीं बैठना, ये बहुत महत्वपूर्ण बात है।
जी।
तो एक तो मैंने टाइम मैनेजमेंट कैसे करना ये मैं पहले बता चुका हूँ अपनी बात के अंदर, तो एक तो ये ध्यान रखिएगा।
जी।
दूसरा, निष्काम सेवा करने का भाव होना चाहिए सोशल नेटवर्किंग के अंदर।
ग्रेट।
आप कोई स्वार्थ लेके जाएंगे किसी के पास भी तो आपको तुरंत पहचान लेगा वो।
हम्म
मैं इंश्योरेंस बेचता रहा और कभी मैंने कहा नहीं कि इंश्योरेंस पॉलिसी ले लो, कभी नहीं कहा।
जी।
मैं उल्टा पूछता था, कोई क्लेम तो नहीं कहीं अटका आपका, कोई मेडिक्लेम पॉलिसी ली हो और कोई दिक्कत हुई तो बताओ, कोई एड्रेस तो चेंज नहीं करवाना एलआईसी में आपको, कभी नहीं कहा कि पॉलिसी लो, उसकी सेवा कर दीजिए।
हम्म
वो कहता था ये पांच पॉलिसियां पड़ी हैं, इनका कोई सर्विस देने वाला ही नहीं आता हमारे पास, तो हम कहा ठीक हमको दो, हम कर देते हैं आपके।
जी।
तब भी नहीं कहा। वो सामने वाला फिर खुद कहता है कि साहब ये कर दीजिए। तो सोशल नेटवर्किंग में तीसरा, लोगों की निष्काम सेवा का भाव रखिए।
जी।
नेटवर्किंग तब होती है, लोगों को लगना चाहिए ये मेरा मित्र है परिवार का।
जी।
इसमें एक सूत्र मैं आपको बता दूं केवल नेटवर्किंग का, जो कि अति महत्वपूर्ण है अमित जी, कि एक अंग्रेजी का शब्द है नेचर। नेचर का मतलब है स्वभाव। आपका स्वभाव ऐसा हो कि आप अगर कागज पेन लेके लिस्ट बनाने लग जाएं तो संसार में ऐसे कितने लोग हैं जो आपके नेचर पर अपने सिग्नेचर कर सके।
जी।
बस वाइफ को भी अगर आप पूछेंगे क्यों डार्लिंग मेरे नेचर पर सिग्नेचर कर दोगी क्या, तो हो सकता है ये उत्तर आए कि मेरे बाप की गलती है, काहे के सिग्नेचर कर दो, ये उत्तर मिल सकता है।
क्या बात है। <laughs> जी।
दस लोग भी कई बार नहीं होते हैं जो आपके नेचर पर सिग्नेचर कर सकें।
जी।
राजेश चेतन की यही कमाई है कि आज सैकड़ों लोग ऐसे हैं राजेश चेतन के नेचर पर अपने सिग्नेचर कर देंगे। यही <laughs> तो ये नेटवर्किंग का सूत्र है कि लोगों के से कोई अपेक्षा मत कीजिए, बस अपेक्षा करेंगे तो लोग भाग जाएंगे छोड़कर आपको।
मैं तो लाखों मानता हूँ सर। <laughs> जी।
लोगों को आप पर भरोसा तब बनेगा, आप बिना किसी अपेक्षा के काम में लगे रहिए, लोगों के काम आइए। मैं एक उदाहरण से समझाना चाहता हूँ इस विषय को।
मैं मेडिक्लेम पॉलिसी का बिजनेस करता था, तो जैसे ही कोई क्लेम की बात आती थी तो लोग छुपते रहते हैं, और मैं उल्टा का आदमी था, मैं हॉस्पिटल खुद पहुंच जाता था कि मुझे पता है इस समय ये परिवार संकट में है और इस परिवार को मेरी ज़रूरत है, तो मैं हनुमान जी की तरफ पहुंचा, बोलिए क्या प्रॉब्लम है। अरे बाप रे, अब राजेश चेतन खड़े हैं हॉस्पिटल के रिसेप्शन पे, क्लेम सेटलमेंट करवा रहा हूँ, फलाना करवा रहा हूँ, मैंने काम करवाया। और तो अब क्या हो गया, वो मेरा ग्राहक नहीं रहा, वो मेरा स्पोक्स पर, स्पोक्स पर्सन हो गया, मेरा परिवार हो गया।
परिवार का हिस्सा बन गया।
पचास लोगों को बताता हुआ आदमी। हिंदुस्तान में हॉस्पिटल में जब तक पूरा मोहल्ला हालचाल लेने ना जाए तब तक पेशेंट ठीक ही नहीं होता।
<laughs>
अपने यहाँ तो सब जाएंगे पूछने के लिए क्या हालचाल है। तो ये मैंने देखा कि लोगों के काम आते रहिए तो लोग आपके साथ जुड़ते रहते हैं।
जी।
और यही मैं अपने मित्रों से कहना चाहता हूँ कि नेटवर्किंग तब होगी अच्छे संस्थानों से आप जुड़ेंगे, अच्छी सोसाइटी से जुड़ेंगे, अच्छे क्लब में जाइए, अच्छी संस्थाओं में जाइए, आपके जो भी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है, आपके सोशल ऑर्गेनाइजेशन है, उनके साथ जुड़िए और हमेशा देने का भाव रखिए, बस लेना नहीं, देने का भाव रखिए।
जी। बहुत बढ़िया, आपने पांच पॉइंट्स ऐसे दिए हैं जो हर युवा साथी की लाइफ को ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं।
जी। जी।
कहते हैं कि अगर बड़ी उम्र पर जाकर बुजुर्गों के तुमने सीखा तो उसको इस्तेमाल कितने साल करोगे।
जी। बिल्कुल।
हमारे प्रोडक्ट में एक गारंटी होती है, वारंटी होती है, हम कहते हैं लाइफ टाइम वारंटी।
हम्म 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 हम्म। अच्छा, वाह वाह, क्या क्या बात है।
मॉड्यूलर किचन बनाते हैं स्टेनलेस स्टील का, तो उसमें कहते हैं लाइफ टाइम वारंटी। तो एक हमारे सज्जन, हमारे कस्टमर थे, वो आए तो बोले भाई इसकी गारंटी वारंटी क्या है?
हाँ। हम्म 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 हम्म,
मैं कहा जी लाइफ टाइम वारंटी है। तो कह रहे थे फिर पोते के नाम कर दो इसके डॉक्यूमेंट्स।
हाँ
मैंने कहा सर ये जीवन की लाइफ नहीं है, प्रोडक्ट की लाइफ है। कह रहे अरे मैंने सोचा मैं अपने नाम पे कराऊंगा, मैं पिचहत्तर का हूँ, पता ही नहीं है कब क्या हो जाए, तो पोते के नाम पर तो पॉसिबिलिटी होगी साठ सत्तर साल चलने की।
हाँ हाँ, जी जी जी।
मैं कहा जी प्रोडक्ट की लाइफ है।
हाँ, अपडेट की लाइफ है, आपकी लाइफ नहीं है।
<laughs> देखिए अब इसी बात से एक बात याद आई कि पिचहत्तर साल का व्यक्ति एक एक्सपेक्टेशन में कि पता नहीं कब क्या हो जाए।
हाँ जी जी जी।
तो लाइफ में सेटबैक सबके आते हैं, कई बार ऐसे सरकमस्टांसेस आते हैं जब आदमी बड़ा टूट जाता है, मायूस हो जाता है, या कहीं ना कहीं उसको ये भाव ऐसा लगता है कि यार मेरा तो जीवन मेरे हाथ से निकल रहा है, मेरा तो सब कुछ मुझसे छूट रहा है।
हम्म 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 हम्म
तो राजेश चेतन जी के जीवन में कभी क्या ऐसा हुआ?
हाँ। और 2019 में आ, मेरी पत्नी उषा, उनका नाम, अचानक पता लगा, बिल्कुल स्वस्थ थी कि उनको लंग्स कैंसर हो गया है। तो डॉक्टर ने कहा एक महीने की लाइफ है। तो अब वो बेटे का रिश्ता हम ले चुके थे, शादी उसकी नवंबर में ड्यू थी, नून बात है, क्या करते हैं, सोलह की बात है ये। डॉक्टर ने एक महीने की ज़िंदगी बताया, तो इससे बड़ा तो ज़िंदगी का कुछ हो नहीं सकता। परंतु डॉक्टर्स ने भी मेहनत की तो दो ढाई साल वो सरवाइव कर पाई।
और बच्चों ने भी बहुत सेवा की उनकी। हम कैंसर से लड़े, जूझे और ढाई साल में बहुत कुछ सीखा मैंने कैंसर के बारे में। अल्टीमेटली हम उनको बचा नहीं पाए। 2019 में वो अपने जीवन को हार गई, जीवन की बाजी को हार गए। अब किसी की लाइफ में अमित जी जीवन साथी चला जाए और वो आपके आयु आपकी इस तरह की है, आ, आ, कोई बहुत बच्चों की शादी नहीं हुई और स्थिति आपकी उस तरह की नहीं है कि परिवार को आप अकेले चला सको, उस स्थिति में पहुंच गया मैं। लेकिन मेरी माता जी हैं इस समय, वो भी अस्सी तिरासी साल की हैं, वो दोबारा से उन्होंने परिवार को संभाला, परिवार का बाकी भाइयों ने बहनों ने बड़ा सपोर्ट किया, तो उस सदमे से बाहर निकले। और उसमें मैं जो कहना चाहता हूँ, सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इस सारे में जो समाज की नेटवर्किंग थी, मेरा जो समाज मेरे साथ खड़ा था, वो उसने बड़ा रोल प्ले किया जी। चार पाँच हजार लोग तो रस्म पगड़ी वाले दिन थे। जापानी पार्क का जो टेंट हमने बुक किया था वो छोटा पड़ गया था, इतने लोग आए थे उनकी श्रद्धांजलि में। तो मुझे समाज ने ये एहसास करवाया कि राजेश चेतन तुम अकेले नहीं हो, हम तुम्हारे साथ खड़े हैं। ये समाज का बड़ा सपोर्ट था। और 2019 के बाद मैंने भी धीरे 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 बिजनेस से अपने आप को निकाल के समाज के कामों में अपने आप को लगाया। और मैं ये भी कहना चाहता हूँ इस podcast के माध्यम से, ये तो हानि लाभ, जीवन मरण, यश अपयश विधि हाथ, किसी के साथ भी इस तरह की घटना घट सकती है जीवन में। तो जीवन को निराश होकर बैठने की चीज़ नहीं, जीवन बार बार नहीं मिलता है।
जी।
तो आप उसको दोबारा से अपने आप को खड़ा कर रखें, जिंदा रखें, और सामाजिक कामों में जब आप अपने आप को लगा देंगे तो फिर लाइफ कुछ और होगी। और ये मैंने अनुभव भी किया और जीवन में किया भी। लोग कहते भी हैं राजेश चेतन जी उन्नीस के बाद, भाभी जी के जाने के बाद आपने अपने आप को पूरी तरह से बदल लिया है, और कोई रास्ता भी नहीं था इसके अलावा। तो बस ये जीवन का एक अध्याय है अपने आप में, और जो मैं यही कह सकता हूँ कि आप हर परिस्थिति में कैसे जिंदा रखना अपने आप को, ये सीखना चाहिए बस।
ग्रेट। एक सर लास्ट क्वेश्चन मैं पूछना चाहता हूँ, वर्क लाइफ का बैलेंस कैसे बनाएं?
जी जी।
जबकि मेरे पिछले सवालों में इन सवालों के जवाब भी हैं।
हम्म
तो वर्क लाइफ बैलेंस बनाने के लिए कोई सी तीन महत्वपूर्ण बात जो एक व्यक्ति अगर गांठ बांध ले तो लाइफ बहुत स्मूथ हो जाएगी।
हम्म हम्म।
वर्क लाइफ बनाने के लिए जो सबसे महत्वपूर्ण बात है वो है प्लानिंग।
ग्रेट।
हम लोगों की प्रॉब्लम यही है कि हम कुछ भी प्लान नहीं करते हैं। मैं राजेश चेतन आज रात को सोने से पहले नेक्स्ट डे की प्लानिंग मेरे पास होती है।
जी।
मुझे क्या करना है, कहाँ जाना है, किससे मीटिंग करनी है, किससे मिलना है। हिंदुस्तान में 99% लोगों के पास नेक्स्ट डे का प्लान होता ही नहीं है,
<laughs> सेम डे का ही नहीं होता अभी तो, अभी तो नेक्स्ट डे की पॉसिबिलिटी बहुत दूर है।
सेम डे का नहीं होता है। हाँ, amit maheshwari की तरह लोग नहीं है कि एक एक दिन का, एक एक घंटे का, एक एक मिनट का हिसाब है। लोगों ने बड़ा कंफर्ट जोन में अपनी लाइफ को डाल रखा है। तो वो पहले तो हिसाब चाहिए ज़िंदगी का, तो रात को नियम बना लो, सोने से पहले 15 मिनट आज का दिन क्या किया, क्या सोचा था वह काम हुए या नहीं हुए, और कल क्या करना है। सबसे ज़रूरी तो ये है संतुलन बनाने के लिए। दूसरा काम जो मैं बताना चाहता हूँ महत्वपूर्ण है, और ये नेटवर्किंग का भी एक मैं एक सब्जेक्ट इसके साथ जोड़ना चाहता हूँ जीवन के अंदर।
जी।
वर्क बैलेंस की आपने बात की, उसमें एक महत्वपूर्ण बात यह है कि आप, मैं ये करता हूँ, जैसे मैंने एक दिन में 4 5 6 लोगों से मीटिंग किया, तो नेक्स्ट डे उन लोगों को अप्रिशिएट करना,
जी।
भाई मैं आपके पास आया था, बहुत अच्छा लगा, आपका धन्यवाद, आपका ये तरीका अच्छा है। लोग अपनी प्रशंसा सुनना चाहते हैं और यही सूत्र है जीवन का अंदर कि आप लोगों को अपने साथ जोड़ना चाहते हैं तो आप ये टूल जीवन में आप ले लो कि छोटी सी बात भी यूरोप से सीखो, अमेरिका से सीखो, हर बात के अंदर धन्यवाद करते हैं, हर बात के अंदर लोगों की तारीफ करते हैं, तो ये करना बहुत ज़रूरी है जी।
जी। India में एक बहुत बड़ी कमी है जो मैंने नोटिस की।
हाँ।
देखो भारतीय हूँ, मुझे ऐसा नहीं कहना चाहिए, पर अपने अंदर कोई कमी है तो अपने लोगों को बताएंगे तो वो सुधार करेंगे।
जी जी। हाँ, बताना चाहिए बिल्कुल।
यूएस में, यूके में, यूरोप में कहीं भी आप जाएंगे, जैसे अगर कोई ऐसे देख ले, good morning smile के साथ करते हैं।
हम्म, जी जी yes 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 जी जी।
India में आप यूं देख लो, कहेगा गाड़ी में खासकर आप देख लो ना, आप गाड़ी में ड्राइव, आप ड्राइव कर रहे हैं, आपने किसी को जर्नली आप कुछ सोच रहे हैं और आपने यूं देखा, कहेगा ऐसे गुस्से में क्या, अरे नहीं भाई साहब मेरे बड़े भाई से मिल रही है, आपकी शक्ल पहचान रहा था।
हाँ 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 हाँ
<laughs> अब देखो podcast जब हम कंप्लीट जब मानेंगे जब एक राष्ट्र कवि से एक ऐसी तड़कती भड़कती बात जो युवा को कविता के रूप में इंस्पायर कर दे।
हाँ हाँ। बस मैं जो कविताएं तो मैंने बहुत सारी है, लेकिन आज का जो podcast का सब्जेक्ट है उसमें मैं एक ही बात कहा करता हूँ कि sanatan dharma जाग रहा है, दुनिया बदल रही है।
जी
तो अभी मैं ज...
चेतन साहब, podcast के हिसाब से नहीं, मैं वो चे-, राजेश चेतन सुनना चाहता हूँ।
हाँ जी। अच्छा।
जब मैं स्टेज पे देखता हूँ तो गूज बम्प हो जाते हैं कि भाई एक स्पीकर को भी ना, स्पीकर बड़े एटीट्यूड वाले लोग होते हैं, मतलब कम्युनिटी डिफरेंट होती है, कहते स्पीकर को भी स्पीकर को उजागर कर दे कि भाई क्या धमाकेदार बात बोली।
हाँ हाँ हाँ, हम्म।
<laughs> प्लीज।
हाँ, तो मैं बस ये कहना चाहता हूँ, क्योंकि हिरण्यकश्यप कब तक लेंगे अग्नि परीक्षा प्रहलादों की, अग्नि परीक्षा कब तक होगी सीता माँ के संतापों की, द्रोण अंगूठा एकलव्य का कब तक हमें काटना होगा, कब तक राम भेजकर वन में रावण हमें मारना होगा, दरबारों में सती द्रौपदी कब तक चीर हरण करने हैं, लाक्षागृह में कितने पांडव हमको आज दफन करने हैं, कितनी पद्मनियों के जौहर फिर से हमें देखने होंगे, कब तक लाश शहीदों ऊपर हमको हाथ सेकने होंगे, कदम कदम पर अग्नि परीक्षा कैसे जान छुड़ाओगे, घर घर में हिरण्यकश्यप हैं कैसे प्रहलाद बचाओगे।
<laughs> क्या बात है, शानदार।
<laughs> तो मैं एक ही बात कहना चाहता हूँ युवाओं को, कदम कदम पर अग्नि परीक्षा है, उसमें से निकलना है, हर दिन एग्जाम देना है, हर दिन परीक्षा देनी है आपको, और ये परीक्षा आपकी नहीं भगवान की भी परीक्षा होती है।
जी। जी।
तो इस कविता के माध्यम से मैं एक ही बात कहना चाहता हूँ कि अपने आप को संभाल के रखिए, और जो मैंने पहले कहा था हनुमान जी की भक्ति आपके जीवन में हो तो बस फिर नैया पार है जीवन की।
जी। ग्रेट, बहुत शानदार बातें, बहुत अनुभव से संबंधित बातें आपसे सीखी, समझी, सुनी।
जी जी।
लोग सीखते हैं, सुनते हैं, समझते हैं, कुछ दिन इंप्लीमेंट भी करते हैं, लेकिन सफलता केवल वही व्यक्ति हासिल करता है जो निरंतर प्रयास करता है, चीज़ों को कंसिस्टेंसी के साथ बनाए रखता है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो बहुत बहुत वैल्यूएबल कंटेंट, बहुत वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन आपने शेयर की सर। मैं सभी व्यूअर्स को कहना चाहूँगा कि एक बार गूगल पर आप राजेश चेतन लिख के देखिए, then you will come to know कि किस पर्सनैलिटी को आपने सुना। बाकी जो लोग कविताओं को प्रेम करते हैं, कवियों को प्रेम करते हैं, वो तो नाम से जानते हैं, बच्चा बच्चा नाम से जानता है। और जो लोग कम प्रेम करते हैं ना, वो खासकर राजेश चेतन जी को ज़रूर जानते हैं। तो आप सभी का बहुत बहुत हृदय के गहनों से बहुत बहुत धन्यवाद। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर amit maheshwari आज के विशेष अतिथि राजेश चेतन जी के साथ आपके सुनहरे भविष्य की हम लोग कामना करते हैं। जय हिंद, जय भारत। बहुत बहुत शुक्रिया सर।
नमस्कार, नमस्कार, धन्यवाद।